Hello everyone, welcome to my YouTube channel cherryAspirants। तो पिछले के वीडियो में हमने इकोनॉमिक्स तक देखा था कि 2019-21 सेशन में आ, किस तरह के क्वेश्चंस मेथड पेपर में पूछे गए थे। ये मेथड पेपर मैं आपको बता दूं सेवन ए है, फ़र्स्ट ईयर का, BEd फ़र्स्ट ईयर का मेथड पेपर है, ठीक है। तो हमने हिंदी देखा था, मैथ्स देखा था, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स देखा था। आज हम लोग देखेंगे Life science, होम साइंस और English उर्दू, इस तरह से आगे बढ़ते जाएंगे, फिजिक्स, फिजिकल साइंस और आगे के सारे पेपर को देखेंगे कि 19-21 सेशन में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं Life science के बारे में। Life science में आप देख सकते हैं यहाँ खंड अ है, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो आपको तीन प्रश्नों के उत्तर देना है खंड अ से। फिर खंड <clears throat> ब भी होगा, ठीक है, सेक्शन ए सेक्शन बी रहता है, तो उसमें से हम लोग देखेंगे। तो चलिए पहले यहाँ देख लेते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो क्वेश्चन नंबर वन कहता है कि माध्यमिक स्तर पर जीव विज्ञान शिक्षण के क्या उद्देश्य हैं, विवेचना कीजिए। यानी एम्स ऑफ Life science के बारे में बताना है कि Life science का क्या क्या एम्स है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू में देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कहता है कि कक्षा नाइन के लिए जीव विज्ञान के किसी प्रकरण पर एक पाठ्य योजना बनाइए। यानी आपको लेसन प्लान के बारे में बात कर रहा है। किसके बारे में बात कर रहा है? लेसन प्लान के बारे में। आप पाठ्य योजना हिंदी में बोलते हैं उसको, लेसन प्लान आपको बनाना है, ठीक है। ये हर एक क्वेश्चन दस नंबर का होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में आते हैं कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे। क्वेश्चन नंबर थ्री, तो क्वेश्चन नंबर थ्री है कि जीव विज्ञान शिक्षण में परियोजना विधि का वर्णन कीजिए एवं इनकी प्रासंगिकता सिद्ध कीजिए, ठीक है, प्रासंगिकता सिद्ध कीजिए। ये परियोजना विधि का मतलब हो गया प्रोजेक्ट मेथड के बारे में बता रहा है कि प्रोजेक्ट मेथड क्या है, उसके बारे में आप देखिए, ठीक है। अपने टेक्स्ट बुक जो भी आपका जीव विज्ञान का जो टेक्स्ट बुक है शिक्षक, उससे आप पढ़िए और इससे रिलेटेड जो परियोजना विधि है उस पर लिखना है। तो क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं अब। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि जीव विज्ञान पाठ्य पुस्तक के महत्व की विवेचना कीजिए। मतलब क्या क्या इंपॉर्टेंस है Life science का, उसके बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है? तो क्वेश्चन नंबर फाइव है कि जीव विज्ञान शिक्षण में प्रयोगशाला के महत्व का वर्णन कीजिए। आप जानते हैं कि साइंस में ऑब्वियस सी बात है लेबोरेटरी का बहुत महत्व होता है, प्रयोगशाला का। तो जीव विज्ञान में प्रयोगशाला के क्या क्या महत्व हैं, उससे बच्चे कैसे सीख पाते हैं, इसके बारे में आपसे पूछ रहा है, ठीक है। अब सेक्शन बी में हम लोग आते हैं। सेक्शन बी भी उसी तरह है, किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ आते हैं, अब दो प्रश्नों को उत्तर देना है और ये दोनों प्रश्न जो होंगे वो पाँच पाँच नंबर का होगा। यहाँ देख लीजिए फाइव इंटू टू करके लिखा हुआ है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में चलते हैं। जीव विज्ञान शिक्षण की प्रकृति क्या है, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स था। अब उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद सेवन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि पाठ्य योजना निर्माण की एन सी ई आर टी उपागम की व्याख्या कीजिए। मतलब पाठ्य योजना निर्माण जो होता है, लेसन, लेसन प्लान का जो अप्रोच होता है वो एन सी ई आर टी के, अ, के बारे में, एन सी ई आर टी ने उस बारे में क्या कहा है और उसके अनुसार कैसा होना चाहिए उसके बारे में पूछ रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है आपका कि टॉली शिक्षण से आप क्या समझते हैं, जीव। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कि जीव विज्ञान पुस्तकालय का महत्व ये बताइए। तो चार क्वेश्चंस में आपको किसी में सिर्फ दो का ही आंसर लिखना है, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट पेपर की तरफ चलते हैं, होम science. मैं फटाफट ये बता देता हूँ, इसके बच्चे थोड़े कम ही रहते हैं, आपको पता ही है, ठीक है। होम science, इसके बाद आएंगे हम लोग फिजिकल science में और भी है आगे। तो गृह जैसे जैसे Question paper है मैं उसी तरह बता देता हूँ, ठीक है। इस तरह आप पढ़ेंगे भी, वहाँ जब Question paper मिलेगा आपको तो पता चलेगा कि इसी तरह का सेक्शन वाइज बांटा हुआ है, पहले ये सब्जेक्ट है, फिर ये सब्जेक्ट है, फिर ये सब्जेक्ट है। इसीलिए मैं पेज नंबर वाइज कर दे रहा हूँ, मैं इधर उधर नहीं कर रहा हूँ कि पहले इसको बता दिया फिर इसको बता दिया। आपका जो भी मेथड पेपर होगा आप उसको क्रॉस करके, मतलब आगे करके देख लीजिएगा। चलिए, गृह विज्ञान को परिभाषित कीजिए, इसके क्षेत्र और उपयोगिता का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर टू है गृह विज्ञान जो शिक्षण के लिए योजना विधि का वर्णन करें। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका गृह विज्ञान शिक्षण के लिए सहायक सामग्रियों का चयन कीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है गृह विज्ञान के अच्छे शिक्षक के गुणों की व्याख्या कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि कक्षा एट के लिए किसी एक प्रकरण का पाठ्य योजना का निर्माण कीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है गृह प्रबंधन का शिक्षण, उस पर शॉर्ट नोट्स लिखना है, किन्हीं दो पर यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं कि किसी किन्हीं दो पर शॉर्ट नोट्स लिखना है, एक बी सी यहाँ पर दिया हुआ है। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं English पेपर की ओर, ठीक है। अब चलिए हम लोग English पेपर की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो English पेपर किस तरह से 2019-21 सेशन में पूछा गया था उसके बारे में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन है, A shadow of the modern world, this statement shows the role of English language in India today, critically examine. तो ये क्वेश्चन नंबर वन था। आप यहाँ ऊपर में देख सकते हैं एनी टू, ठीक है, आंसर एनी टू क्वेश्चंस, कोई भी दो क्वेश्चंस का आंसर देना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है ये। क्वेश्चन नंबर टू है आपका कि देखिए क्वेश्चन नंबर टू जो है वो आपको दिखा रहा है कि direct method of the English teaching is more advantage advantages in the comparison of the other traditional English teaching method, discuss, इसके बारे में करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है what are the objectives and teaching English at the junior and senior stage of school, मतलब जूनियर सीनियर स्टेज में क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं टीचिंग, English टीचिंग को लेकर, उसके बारे में पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर है, शॉर्ट नोट्स लिखना है किसी दो पर। एक नंबर में है type of grammar, give examples. दो नंबर में है different method of approach of the teaching English. तीन नंबर में है importance of test and examination, क्या क्या टेस्ट और एग्जामिनेशन के इंपॉर्टेंस है। और क्वेश्चन नंबर फोर है type of audio visual aids, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर फोर का चार ऑप्शंस था, ठीक है। आप देख सकते हैं कि ये जो English लैंग्वेज है उसमें मात्र दो ही पे लिखना है आंसर, और ये बीस बीस मार्क्स का एक क्वेश्चन है। तो देखिए अगर आपने एक लिखा और चार का दो लिख दिया, ठीक है, चार का एक और दो, तो आपका बीस और इधर से दस दस करके बीस, तो टोटल बीस चालीस नंबर हो गए, ठीक है। या फिर ऊपर में एक दो आपने लिख दिया तो हो गए। ऐसा नहीं बोला है कि कोई भी एक कंपलसरी है, ठीक है, आप कोई भी चारों में से लिख सकते हैं। तो चलिए अब हम लास्ट Tribal लैंग्वेज की तरफ आगे बढ़ते हैं। इनमें से पांच का आपको आंसर देना है, ठीक है। तो ये आपको बता दूं कि Tribal लैंग्वेज में जो होता है वो सारे का मान बराबर होता है, ठीक है। आठ पचे चालीस, पाँच क्वेश्चन, आठ में से आपको पाँच क्वेश्चन टच करने हैं, ठीक है, और आठ आठ नंबर करके सब में है। ये आपका मुंडारी, संथाली, खड़िया, कुडुक, कुरमाली, नागपुरी, खोरठा, पंचपरगनिया सब का पेपर यही है। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है, अपनी भाषा का परिचय देते हुए उन्हें विस्तार से बताइए। अगर आपका खोरठा है तो उसके बारे में परिचय देना है और उसके बारे में बताना है कि खोरठा किस तरह का लैंग्वेज है, ये कहाँ से शुरू हुआ, कैसे हुआ, उसके बारे में सब कुछ लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, अपनी भाषा का उद्भव एवं विकास के बारे में बताइए, कहाँ से शुरू हुआ, कहाँ से शुरू हुआ और इसका किस तरह विकास हुआ, डेवलपमेंट हुआ, कैसे कैसे लोग अभी जुड़ते चले गए, उसके बारे में लिखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि स्वतंत्रता आंदोलन में बिरसा, बिरला मुंडा लिख दिया है, देखिए बिरसा मुंडा यहाँ होना चाहिए था, मिसप्रिंट है। बिरसा मुंडा की भूमिकाओं पर प्रकाश डालें, ये क्वेश्चन नंबर थ्री है, ठीक है। तो आपको पता ही है बिरसा मुंडा का जो जन्म हुआ था उलीहातू नामक गांव में हुआ था, ठीक है। और इसके पिताजी का नाम था क्या, सुगना मुंडा, ठीक है। और इसके माँ का नाम था कर्मी मुंडा। तो सुगना मुंडा इसके पिताजी का नाम था और माँ का नाम था कर्मी, ठीक है। तो कर्मी मुंडा। तो याद रखिएगा ये सब थोड़ा थोड़ा चीज़ें जो है वो आप अगर पहले से नॉलेज रहती है तो आपको लिखने में वहाँ पर इजी लगेगा, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं, थ्री तो हो गया, फोर में आते हैं। अपनी भाषा का के आधुनिक साहित्य की विशेषताओं का उल्लेख करें। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अपनी भाषा के सं, किसी एक साहित्यकार की परि को का परिचय दे। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अपनी भाषा साहित्य के विकास में अन्य भाषा साहित्य का प्रभाव प्रभाव को बताइए। अपनी भाषा का मतलब यहाँ पर अगर आपका कुरमाली है तो कुरमाली भाषा, खोरठा से आप पढ़े हैं Tribal लैंग्वेज तो खोरठा भाषा के बारे में बताना है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर <clears throat> आते हैं सेवन में। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है कि अपनी स-, आ, समाज में बनाए रखने के लिए बना समाज में मनाए जाने वाले प्रमुख त्योहारों का उल्लेख कीजिए। मतलब समाज में जैसे हम लोग का होता है ना, कर्मा होता है खोरठा में, ठीक है, जो क्या बोलते हैं संथाली लोग मनाते हैं, कर्मा हो गया, सोहराई हो गया, ठीक है, वो सब जितने सारे हैं त्यौहार उनमें से कोई भी एक पर आपको लिखना है अच्छे से। क्वेश्चन नंबर एट है आपका कि स्वतंत्रता पूर्व अपनी भाषा की स्थिति के बारे में बताइए कि स्वतंत्रता से पहले भाषा जो हमारी थी, जो आपका भाषा था, जो आपने लिया हुआ है Tribal लैंग्वेज जिस पर आप लिख रहे हैं, वो कैसा था और स्वतंत्रता के बाद इसको क्या-क्या बढ़ावा मिला, कैसे कैसे इसका विकास हुआ, उसके बारे में लिखना है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि आपको नेक्स्ट ईयर का भी Question Paper इसमें उपलब्ध होगा। लेसन प्लान से रिलेटेड बहुत सारे, अ, क्वेश्चंस और बहुत सारे टर्म्स आपको मिलेंगे यहाँ पर देखने को। टीएलएम कैसे बनाया जाता है इससे रिलेटेड, लगभग लगभग BEd से रिलेटेड सारे एजुकेशन, आ, जो भी है उससे रिलेटेड, अ, सब्जेक्ट्स और मटेरियल आपको लगभग लगभग उपलब्ध कराए जाएंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको क्वेश्चंस सारे करने से ये सब देखने में काफ़ी अच्छा अनुभव रहा होगा, ठीक है। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।